Hello students, welcome to upciss Tally Prime series का लेक्चर नंबर 71 है और आज हम इस वीडियो में पे हेड के बारे में पढ़ेंगे और पे हेड को हम tally prime में क्रिएट करेंगे। कई सारे पे हेड हैं और पे हेड के बारे में हम अपने इस payroll की सीरीज में लेक्चर नंबर 69 में समझ चुके हैं कि पे हेड क्या होते हैं। और बाकी पिछले वीडियो में हमने अटेंडेंस प्रोडक्शन टाइप जो है ये क्रिएट कर लिया था, हमने बताया था यहाँ पर paid leave, absent and over time, ये सब पूरा हम कवर कर चुके हैं, पिछले वीडियो में हमने क्रिएट कर लिया था। आज हम इस वीडियो में पे हेड जो है ये क्रिएट करेंगे। अब पे हेड क्या होते हैं इसको तो हमने लेक्चर नंबर 69 में समझा रखा है अपनी payroll की सीरीज में, ठीक है। और यहाँ पर हम पे हेड जो है वो tally prime में क्रिएट करेंगे। अब हमें पता कैसे चलेगा कि हमें कितने पे हेड क्रिएट करने हैं, ठीक है। तो वो देखिए क्वेश्चन से ही हमें पता चल जाता है। तो इसका यहाँ पर देखिए क्वेश्चन का जो स्क्रीनशॉट है वो मैं पहले ले लेता हूँ ताकि बार बार ऊपर स्क्रॉल ना करना पड़े, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन है, तो यहाँ पर मैं इसका जो है एक यहाँ पर स्नैप ले लेता हूँ। तो ये हमने सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पर ये इसका हमने स्क्रीनशॉट ले लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन में, ठीक है, इसको मिनिमाइज कर देते हैं। तो क्वेश्चन में यहाँ पर ये पे हेड की जो है ये लिस्ट दी गई है, ठीक है। तो इतने सारे पे हेड हमें बनाने हैं और हर एक पे हेड का जो कॉन्फ़िगरेशन है यानी कि उसका रेट वगैरह कैसे चलेगा वो यहाँ पर सामने बताया गया है, ठीक है। तो इसी की हेल्प से हमें यहाँ पर पे हेड जो है वो क्रिएट करने हैं। बाकी पे हेड जो है हमने बताया था स्टार्टिंग में ही कि इससे ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है, मतलब इससे भी ज़्यादा पे हेड हो सकते हैं, इससे कम भी हो सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि जो कंपनी है वो कौन कौन सी मतलब चीज़ें प्रोवाइड करती है बेसिक सैलरी के साथ में, ठीक है। तो उसी के हिसाब से पे हेड होते हैं। बाकी पे हेड जितने हम एक बार में बनाना चाहें बना सकते हैं, उसके बाद कभी भी उन पे हेड को एडिट भी कर सकते हैं या कुछ न्यू पे हेड भी बना सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है कि हमें स्टार्टिंग में ही पे हेड बनाने हैं, ऐसा कुछ नहीं है। चलिए यहाँ पर चलते हैं नीचे और पे हेड जो है वो हम क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बेसिक पे जो है ये वाला पे हेड क्रिएट करेंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट हमने यहाँ पर ले रखा है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर चलते हैं tally prime में। तो इसके लिए हमने upciss यूट्यूब payroll नाम से ये कंपनी बनाई थी और यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें इसी कंपनी में हमने क्रिएट कर रखी हैं जो कि हमने पिछले दो वीडियो में देखा है। और अब यहाँ पर पे हेड क्रिएट करने के लिए भी हमें यहाँ पर क्रिएट में जाना होगा, ठीक है। कहाँ पर जाना है, क्रिएट में जाना है और यहीं पर आपको payroll मास्टर में यहाँ पर आपको मिल जाएगा देखिए पे हेड, ठीक है। अटेंडेंस प्रोडक्शन यहाँ तक हम पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। Employee category, employee group, employee unit of work and attendance production, इतनी सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं और tally prime में इसको हमने क्रिएट भी किया है। अब बारी यहाँ पर है पे हेड की। तो यहाँ पर चलते हैं पे हेड में और एंटर करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर पे हेड नेम यानी कि हमारा पे हेड कौन सा है, तो बेसिक पे है। तो यहाँ पर बेसिक पे। और एक चीज़ का यहाँ पर और भी ध्यान रखना है, वो क्या कि इसमें कोई ऑर्डर नहीं है कि आपको पहले बेसिक पे ही बनाना है, आप कोई भी पहले बना सकते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल हमने बेसिक पे नाम का एक पे हेड बनाया, एंटर करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ का और ध्यान रखना है, वो क्या कि यहाँ पर पे हेड इन्फॉर्मेशन में जितने भी ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, अगर इतने ऑप्शन आप में दिखाई दे रहे हैं तो ठीक है, और अगर इससे कम या फिर ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं तो उसके लिए यहीं पर आपको क्या करना है, F12 की प्रेस करनी है, F12 यानी कॉन्फ़िगरेशन के लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इन ऑप्शन में से आप जो भी चाहें इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं, उस हिसाब से यहाँ पर आपके जो ऑप्शन है वो यहाँ पर कम या ज़्यादा होंगे, ठीक है। हालांकि इन सभी ऑप्शंस का जैसे ESI वगैरह हो गया, ये हमने यूज़ नहीं किया है, ठीक है। बाकी Tally ERP वाली सीरीज में यूज़ किया है तो उसके लिए ज़रूरत पड़ेगी ऑन करने की। फिलहाल यहाँ पर ये जितने ऑप्शन दिख रहे हैं ये सफिशेंट है। तो यहाँ पर बेसिक पे एंटर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हमें बताना है पे हेड टाइप, यानी पे हेड टाइप क्या है इसका। तो हमने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो पे हेड होते हैं, ठीक है, वो तीन तरह के होते हैं। तीन तरह के कौन कौन से, एक होता है अर्निंग का, ठीक है, अर्निंग यानी एम्प्लॉय की जहां से अर्निंग होती है तो वो अर्निंग टाइप के पे हेड होते हैं। दूसरा होता है डिडक्शन का, ठीक है, डिडक्शन यानी कि अगर एम्प्लॉय की सैलरी से कुछ कटौती की जा रही है तो वो जो पे हेड होगा वो डिडक्शन टाइप का होगा, ठीक है। जैसे अभी हम देखेंगे इसको, जैसे पीटी यानी प्रोफेशनल टैक्स हो गया या प्रोविडेंट फंड हो गया, कैंटीन डिडक्शन हो गया, तो ये डिडक्शन टाइप के पे हेड हो गए। तो यहाँ पर हमें वही चीज़ बतानी होती है, तभी तो tally prime समझ पाएगा कि जो हम पे हेड बना रहे हैं वो किस टाइप का है, अर्निंग का है या डिडक्शन का है। तीसरा होता है कंट्रीब्यूशन का, ठीक है। कंट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, कंट्रीब्यूशन जैसे पीएफ में होता है, ठीक है, पीएफ जो है ये कंट्रीब्यूशन इसमें होता है, पीएफ में होता है, और भी कई सारी चीज़ें हैं जैसे इंश्योरेंस वगैरह है, इसमें भी कंट्रीब्यूशन होता है किसका, कंपनी का, ठीक है, कंपनी का इसमें कंट्रीब्यूशन होता है। कंट्रीब्यूशन का मतलब सीधा है कि जैसे आपके पीएफ पर, ठीक है, ये पीएफ पर अगर 12% आपकी सैलरी से काटा जा रहा है पीएफ, तो हमने आपको बताया था कि आपका ये डबल होके मिलता है आफ्टर सिक्स मंथ, ठीक है, छः महीने बाद आपका डबल होके मिलता है। तो इसमें जो बाकी जो यहाँ पर डबल होता है यानी कि 12% जो और ऐड होता है, तो इसमें लगभग 8.33 या 30 के आसपास जो है इसमें ये गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है और बाकी जो बचता है वो कंपनी कंट्रीब्यूट करती है। तो उसके लिए भी हमें पे हेड बनाने होते हैं और जब हम वो वाला पे हेड बनाते हैं तो यहाँ पर हमें कंट्रीब्यूशन सेलेक्ट करना होता है। देखिए कंट्रीब्यूशन, डिडक्शन एंड अर्निंग तीनों तरह से यहाँ पर ऑप्शन हमें मिल जाते हैं। क्लियर है। चलिए तो यहाँ पर सबसे पहले बेसिक पे की ही बात करते हैं। तो बेसिक पे जो है ये क्या है, तो ये है अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़, ठीक है, मतलब एम्प्लॉय के लिए क्या है, अर्निंग है। तो यहाँ पर हमें इसी ऑप्शन को चूज करना है, अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं, डिटेल में समझा दिया है ताकि आप कोई भी कभी भी पे हेड बनाएं तो कंफ्यूजन ना हो। फिर उसके बाद यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है वो है इनकम टाइप का। अब इनकम जो है वो दो तरह से होती है, ठीक है, फिक्स्ड और वेरिएबल। अब ये क्या होता है, तो देखिए जो बेसिक पे पे हेड हम बना रहे हैं तो इसका जो मतलब सैलरी होगा या फिर इसका जो अमाउंट होगा वो फिक्स्ड होगा या वेरिएबल होगा। तो देखिए यहाँ पर हम चूज करेंगे फिक्स्ड। क्यों? क्योंकि जो बेसिक पे है वो लगभग फिक्स्ड होता है। फिक्स्ड का मतलब अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी मान लेते हैं घटती बढ़ती है तो वो ऐसा तो नहीं है कि जनवरी में उसको पाँच हज़ार मिली, फरवरी में उसको छः हज़ार मिलेगी, मतलब हर महीने तो घटती बढ़ती नहीं है, लगभग छः महीने या एक साल का अंतर होता है जहां पर एम्प्लॉय की सैलरी घटती या फिर बढ़ती है। तो अगर घटती बढ़ती है तो उसको तो हम सैलरी डिटेल में जाके एडिट कर सकते हैं, कभी भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन जो बेसिक पे है ये हमारा क्या होगा, फिक्स्ड होगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर इसमें वेरिएबल का मतलब ये होता है कि जैसे बोनस है तो बोनस क्या होता है, वेरिएबल, किसी महीने मिला, किसी महीने कम है, किसी महीने ज़्यादा है, तो उसकी जो इनकम टाइप होगा वो वेरिएबल होगा। लेकिन यहाँ पर ये क्या होगा, फिक्स्ड। वेरिएबल यानी कि जहाँ पर कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, और फिक्स्ड यानी कि एक अमाउंट फिक्स्ड होता है। तो क्लियर है, तो फिक्स्ड हो गया। अंडर ये किसके जाएगा, तो देखिए बेसिक पे वैसे तो ये पे हेड है लेकिन ये एक तरह से लेजर है। ये क्या है, बेसिकली लेजर है, लेकिन इसे हम payroll में पे हेड बोलते हैं, जबकि नॉर्मल अकाउंटिंग में इसे हम क्या बोलेंगे, लेजर बोलेंगे। तो अगर लेजर बनाएंगे तो अंडर भी होगा, तो इसका जो अंडर होगा वो क्या होगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्योंकि ये क्या है, सैलरी ही तो है, ये एक प्रकार से क्या है, हम सैलरी दे रहे हैं, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पर क्या होगा, अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है। और यहाँ पर अफेक्ट नेट सैलरी, इस ऑप्शन को यस रखेंगे और एंटर करेंगे। यहाँ पर इसका जो डिस्प्ले नेम होगा पे स्लिप पर, यानी कि जो इसकी पे स्लिप जनरेट होगी, तो यहाँ पर pay head name basic pay है, और अगर स्लिप पे आप कुछ और रखना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। अगर दोनों जगह सेम रखना है तो यहाँ पर हम इसको भी बेसिक पे ही रखेंगे। क्लियर है। एंटर करेंगे। यहाँ पर use for calculation of gratuity, तो यहाँ पर देखिए इसके बारे में हमने ईआरपी में समझा रखा है कि ये क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी तो फिलहाल इन दोनों ऑप्शन को हम नो रखेंगे, क्योंकि ये भी एक तरह से इसके भी पे हेड हमें बनाने होंगे अगर इसको हम इंप्लीमेंट करेंगे तो। फिर उसके बाद यहाँ पर कैलकुलेशन टाइप, तो कैलकुलेशन टाइप यहाँ पर आप देख सकते हैं as computed value, as user defined value, flat rate, on attendance and on production. अब ये क्या है, ठीक है, तो यहाँ पर जो बेसिक पे है वो किस बेस पर दिया जाएगा। अब आपको पता है कि जो बेसिक पे होता है वो बेसिकली एम्प्लॉय को अटेंडेंस के बेस पर दिया जाता है, ठीक है। किसके बेस पर, अटेंडेंस, यानी कि अगर तीस दिन का मंथ है, मान लेते हैं कैलेंडर पीरियड, तो उसमें वो जितने दिन प्रेजेंट रहा है उस हिसाब से उसको बेसिक पे दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कैलकुलेशन टाइप में क्या सेलेक्ट करेंगे, ऑन अटेंडेंस। बाकी यहाँ पर अगर आप कभी भूल जाते हैं तो हमने यहाँ पर स्क्रीनशॉट में दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये बेसिक पे हेड है और यहाँ पर कौन सा ऑप्शन कैसे क्या रखना है ये यहाँ पर हमने बता रखा है, ठीक है। तो वापस आते हैं tally prime में और इसमें हम सेट करेंगे ऑन अटेंडेंस। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं। फिर उसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन जब हम यहाँ पर ऑन अटेंडेंस सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर हमें अटेंडेंस लीव विद पे ये वाला ऑप्शन आएगा। तो इसमें यहाँ पर हम सेट कर देंगे पेड लीव, ठीक है। पेड लीव यानी कि अगर ये हमने पेड लीव एक अटेंडेंस प्रोडक्शन की यूनिट बनाई थी, आपको याद होगा, तो इसमें हम सेट कर देंगे कि अगर किसी एम्प्लॉय का लीव है लेकिन अगर पेड लीव है तो यहाँ पर इससे जो है लीव विद पे में जोड़ा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए लीव विद पे में जोड़ा जाएगा पेड लीव। क्लियर है। तो ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई। तो अब ये बेसिक पे जो है ये tally prime समझ चुका है कि जो बेसिक पे है ये एक प्रकार का पे हेड है जो कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज है। इसकी जो मतलब वैल्यू है यानी कि जो अमाउंट है वो फिक्स्ड है और ये एम्प्लॉय के लिए एक प्रकार से अर्निंग है, ठीक है। और अटेंडेंस बेस पर हमें जो है इसकी कैलकुलेशन करनी है। और बाकी पेड लीव यानी कि अगर कोई लीव है और वो भी पेड लीव के अंतर्गत आता है तो हमें उसमें भी सैलरी कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने डिफाइन कर दी। बाकी यहाँ पर कैलकुलेशन पीरियड क्या होगा, डे के हिसाब से, मंथ के हिसाब से या वीक के हिसाब से। तो बेसिकली जो सैलरी होती है वो मंथली चलती है, तो यहाँ पर हम मंथ सेलेक्ट करेंगे और मंथ में यहाँ पर हम सेट करेंगे एज कैलेंडर पीरियड, ठीक है। एज कैलेंडर पीरियड का मतलब एज पर कैलेंडर पीरियड मतलब सिंपल हो गया कि फर्स्ट जैसे जनवरी है तो फर्स्ट जनवरी से और थर्टी फर्स्ट जनवरी तक इस तरह से सैलरी कैलकुलेट होगी कैलेंडर पीरियड के हिसाब से, ठीक है। बाकी अगर यहाँ पर चाहें तो आप यूजर डिफाइन रख सकते हैं। यूजर डिफाइन में जब किसी एम्प्लॉय ने 10 तारीख को ज्वाइनिंग की तो वो आप इस तरह से कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर हमें रखना है एज पर कैलेंडर पीरियड, यहाँ पर एंटर करेंगे। बाकी राउंडिंग मेथड यहाँ पर हम नॉट अप्लीकेबल रख सकते हैं या फिर डाउनवर्ड राउंडिंग या नॉर्मल या फिर अपवर्ड भी कर सकते हैं, ठीक है। राउंडिंग क्या होती है इसके बारे में हम अच्छे से समझ चुके हैं अपने tally prime की सीरीज में, ठीक है। राउंडिंग क्या होती है, राउंडिंग का मतलब जैसे मान लेते हैं कि 1.2 है तो ये एक रुपये दो पैसे है। अब दो पैसे तो आजकल चलता नहीं है नॉर्मली, ठीक है। तो या तो एक रुपये दो पैसे को हम दो रुपये बना दें या फिर इसको एक रुपये ही बनाएं, ठीक है। तो यही होती है राउंडिंग। अब राउंडिंग अलग अलग टाइप से है, यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे तो पहला क्या है, पहला है डाउनवर्ड राउंडिंग, यानी कि अगर 1.2 है तो अगर आप डाउनवर्ड राउंडिंग सेलेक्ट करेंगे तो इसमें क्या होगा कि ये 1.2 का 1 ही रखेगा। क्या रखेगा, 1.2 का 1 ही रखेगा। भले ही 1.9 हो, 1.9 होगा तब भी क्या रखेगा, ये 1 ही कर देगा, ठीक है। नॉर्मल राउंडिंग में क्या होता है कि 1.5 के अगर एबव है, ऊपर है, ठीक है, तो इस कंडीशन में 2 करेगा और अगर 1.4 है तो 1 ही रखेगा। और अपवर्ड राउंडिंग में क्या होगा कि अगर 1.2 भी है तब भी 2 कर देगा, ठीक है। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे। फिलहाल यहाँ पर हम इसे नॉट अप्लीकेबल रखेंगे, बाकी यहाँ पर आप चाहें तो इसमें नॉर्मल या फिर डाउनवर्ड अपवर्ड कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल और इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर बेसिक पे जो है, बेसिक पे का पे हेड हमने क्रिएट कर लिया। इसी तरह से यहाँ पर हम जो क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लिया था, over time, T A, D H R A, bonus, सभी के जो पे हेड है ये क्रिएट करेंगे। अब बात करते हैं ओवर टाइम की दूसरे नंबर पे। तो ओवर टाइम कैसे क्रिएट करेंगे देखिए फटाफट, ठीक है। सब बाकी बेसिक जो है वो पूरा हम समझ चुके हैं, तो अब यहाँ पर टाइम नहीं लगेगा। तो ओवर टाइम क्या है, ओवर टाइम भी यहाँ पर अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज है, मतलब एम्प्लॉय के लिए एक तरह से क्या है, अर्निंग ही है। तो यहाँ पर हम वापस से अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज इसी ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और जो ओवर टाइम है इसका भी फिक्स्ड रहेगा। फिक्स्ड रहेगा मतलब कि पर आवर के हिसाब से हम सेट करेंगे, तो ये भी फिक्स है और ये भी अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, ठीक है। अफेक्ट नेट सैलरी यहाँ पर यस रहेगा, ओवर टाइम ही इसका नाम रखेंगे। और यहाँ पर कैलकुलेशन टाइप में हम सेलेक्ट करेंगे ऑन प्रोडक्शन, ठीक है। ऑन प्रोडक्शन क्यों, क्योंकि ये ओवर टाइम है तो ऑन प्रोडक्शन, और यहाँ पर प्रोडक्शन टाइप ओवर टाइम जो कि हमने बना रखा है, ये वाली यूनिट हमने बनाई थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंटर करेंगे नॉट अप्लीकेबल और यहाँ पर फाइनली इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। तो कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक है। ओवर टाइम में क्या होगा, ऑन प्रोडक्शन और ओवर टाइम वाली जो यूनिट हमने बनाई थी अटेंडेंस प्रोडक्शन में, तो ये यहाँ पर लगेगी, ठीक है, इसकी जरूरत पड़ेगी। और फाइनली यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे, तो ओवर टाइम का भी बन गया, ठीक है। बाकी स्क्रीनशॉट हमने दे रखे हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। फिर यहाँ पर टीए है, ठीक है। तो जो टीए है ये भी क्या है, फिक्स्ड है और ये भी अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज है। टीए का जो है ये फ्लैट रेट रहेगा, ठीक है, कैलकुलेशन टाइम में, क्योंकि जो टीए है यहाँ पर फ्लैट रेट कैसे पता चला, तो ये देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो ये यहाँ पर ओवर टाइम का तो बना दिया, टीए में क्या है, फ्लैट रेट है आठ सौ रुपये पर मंथ। तो यहाँ पर बनाते हैं टीए का, तो चलते हैं वापस और यहाँ पर टीए, और ये भी क्या है, अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ ही है, फिक्स्ड है, और ये भी अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ही जाएगा, क्योंकि एक सेकेंड यहाँ पर टी ए इसका नाम सही से रख देते हैं, टी ए, ठीक है, क्लियर है, अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के जाएगा। अब यहाँ पर कुछ लोगों के माइंड में हो सकता है ये क्वेश्चन जनरेट हो रहा हो, वो क्या कि जैसे मान लेते हैं कि किसी एम्प्लॉय की सैलरी अगर पंद्रह हज़ार है, यानी उसका जो बेसिक पे है वो क्या है पंद्रह हज़ार है, तो अगर हम T A D A H R A ये सारा कुछ जोड़ लें तो मान लेते हैं कि उसकी जो सैलरी है वो ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास जाएगी। कितनी? ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास जाएगी। तो ऐसा क्यों नहीं करती कंपनी कि कंपनी क्या करे कि T A D A H R A इस तरह से कुछ ना करे, सीधे उसको एम्प्लॉय को ट्वेंटी थाउजेंड दे दे जिसमें T A D H R A सारा कुछ इंक्लूड हो। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम होती है, वो क्या होती है, देखिए जो आपकी सैलरी पर टैक्स लगता है, यानी गवर्नमेंट जो आपकी सैलरी पर टैक्स लगाती है वो बेसिक पे के ऊपर लगाती है। किस पर लगाती है? बेसिक पे पर, ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर बेसिक पे हम बढ़ा देंगे, जैसे आपने बताया ना कि over time T A D H R A जो भी है, ओवर टाइम तो चलो नहीं बनेगा, ओवर टाइम को हमें अलग ही रखना पड़ेगा, लेकिन T A D A H R A और जो भी चीज़ें हैं वो सब फाइनली बेसिक पे में हम इंक्लूड कर सकते हैं। तो अगर ऐसा करते हैं तो बेसिक पे अगर मान लेते हैं आपका ट्वेंटी थाउजेंड बन गया, तो आप जो गवर्नमेंट टैक्स लगाएगी वो ट्वेंटी थाउजेंड पे लगाएगी, जिससे क्या होगा कि आपका टैक्स ज़्यादा डिडक्ट होगा, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है कि कंपनी जो है T A D A H R A और जो भी चीज़ें होती हैं वो अलग से देती हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो सिर्फ बेसिक पे पर ही टैक्स लगाती है। तो इसलिए बेसिक पे जो होता है वो मतलब एक तो जो अमाउंट होता है वो होता ही है, प्लस उसके बाद उसके ऊपर T A D H R A ये सब चीज़ें रखी जाती हैं, ठीक है, जिससे जो एम्प्लॉय को है वो बेनिफिट मिल सके, T A D H R A पे उसे टैक्स नहीं देना पड़ता। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे। तो इसलिए अलग अलग पे हेड हमें बनाने होते हैं और इसी तरह से सैलरी प्रोवाइड की जाती है कंपनी वगैरह में, ठीक है, जहाँ पर थोड़ा सा बड़े लेवल पे काम होता है। फिलहाल यहाँ पर हमें क्या करना है, टीए जो कि फ्लैट रेट आठ सौ रुपये पर मंथ है, हालांकि आठ सौ रुपये जो पर मंथ है इसे हम बाद में डिफाइन करेंगे, ठीक है, इसकी अभी हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे, ये सारा कुछ हम डिफाइन करेंगे बाद में, पहले तो अभी हम सिर्फ पे हेड क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर वापस आते हैं और यहाँ पर ये अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ही होगा, एंटर करेंगे, टीए हो गया, और यहाँ पर क्या होगा, इसमें हम सेलेक्ट करेंगे फ्लैट रेट। फ्लैट रेट यानी कि फिक्स है, और यहाँ पर फ्लैट रेट जो होगा वो किस हिसाब से होगा, मंथली या डे वाइज, तो यहाँ पर ये मंथ के हिसाब से रहेगा, क्योंकि जो टीए है वो मंथली मिलता है ना कि पर डे, ठीक है। तो ये मंथ हमने सेलेक्ट कर दिया, नॉट अप्लीकेबल, और इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर जो अगला है वो क्या है, डीए। जो डीए है इसमें यहाँ पर आप देखेंगे कि इसका जो कैलकुलेशन चल रहा है वो परसेंटेज के हिसाब से चल रहा है। तो इसको हम कैसे सेट करेंगे, मतलब इस तरह का पे हेड कैसे बनाएंगे, तो सिंपल है। यहाँ पर सबसे पहले तो डीए, डीएनएस अलाउंस, ठीक है, और ये भी क्या है, अर्निंग फॉर एम्प्लॉय है, फिक्स्ड असेस्ट है और अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ही है। Affect net salary yes, DA यहाँ पर हो गया। चाहे तो यहाँ पर आप डीए की जगह डीएनएस अलाउंस रख सकते हैं, जिससे जो एम्प्लॉय की पे स्लिप होगी उस पर यहाँ पर उसका पूरा नाम लिख के आएगा, और आपका जो पे हेड क्रिएशन है, ठीक है, ये वाला, तो ये यहाँ पर डीए ही रहेगा। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए एंटर करते हैं। अब देखिए जो डीए यानी कि डियरनेस अलाउंस है, इसका कैलकुलेशन टाइप क्या होगा, तो कैलकुलेशन टाइप इसका होगा एज पर कंप्यूटेड वैल्यू, ठीक है। कंप्यूटेड वैल्यू यानी कि हम यहाँ पर क्या लगाएंगे, फार्मूला। कंप्यूटेड वैल्यू का मतलब सीधा होता है कि कंप्यूटर यानी tally prime अपने आप से ही कैलकुलेशन करे, ठीक है। तो यहाँ पर एज कंप्यूटेड वैल्यू एंटर करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर ये calculation period automatically month select हो जाएगा। बाकी राउंडिंग मेथड यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल रखेंगे। और जैसे ही यहाँ पर हमने एज कंप्यूटेड वैल्यू सेट किया तो हमें यहाँ पर कंप्यूटेशन की इंफॉर्मेशन डालने के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वो सारी डिटेल फिल करनी है। क्या फिल करना है, देखिए यहाँ पर डीए जो है as per law on current earning total, यहाँ पर क्या काम करेगा, देखिए बीस हज़ार से अगर नीचे सैलरी है तो पाँच परसेंट, चालीस हज़ार से नीचे है तो छः परसेंट और बाकी इसके अलावा आठ परसेंट जो है वो बेसिक पे यानी कि करंट अर्निंग पे लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहले तो हम सेलेक्ट कर लेंगे ऑन करंट अर्निंग टोटल। बाकी इसमें क्या है देखिए डिडक्शन हो गया और करंट सब टोटल, ये सारी चीज़ें अभी हम समझेंगे, इनकी ज़रूरत पड़ेगी आगे जो आने वाले पे हेड है। फिलहाल अभी यहाँ पर हम ऑन करंट अर्निंग सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, ऑन करंट अर्निंग। और यहाँ पर ये इफेक्टिव फ्रॉम यानी कब से ये मतलब लागू किया जाएगा, तो फिलहाल तो अभी डेट यहाँ पर फर्स्ट अप्रैल ही सेट रहने देते हैं, ठीक है, या फिर फर्स्ट अप्रैल ना करके यहाँ पर हम कर देते हैं फर्स्ट मई, ठीक है, एक पाँच एंटर करेंगे। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं, क्योंकि एक पाँच को ही मतलब जो गुलाब चंद है यानी बिजनेस के ऑनर है वो एक पाँच को एम्प्लॉय को हायर किया है, तो हम एक काम करेंगे कि सारी कैलकुलेशन जो है वो एक पाँच के बाद ही करेंगे। तो ये एक मई हो गया, ठीक है। एंटर करेंगे और सबसे पहले यहाँ पर अमाउंट अप टू, ठीक है, अमाउंट अप टू का मतलब आपको पता चल गया होगा, ठीक है, इसका अमाउंट कितना है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर हम सेट करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड, एंटर करेंगे। और इसका जो कैलकुलेशन यानी स्लैब टाइप होगा वो क्या होगा, परसेंटेज में है या फिक्स वैल्यू है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये परसेंटेज में है five percent, six percent and eight percent. और वैल्यू क्या होती है, तो देखिए यहाँ पर जो प्रोफेशनल टैक्स है इसमें जो zero, sixty, hundred, one fifty, two hundred ये वैल्यू है और ये क्या है, परसेंटेज है। तो हमें दोनों तरह के ऑप्शन मिलते हैं, हमें यहाँ पर परसेंटेज में रखना है या वैल्यू में। तो अभी तो फिलहाल डीए में परसेंटेज रखना है, कितना परसेंट, जीरो परसेंट। अगर ट्वेंटी थाउजेंड है, देखते हैं यहाँ पर जीरो नहीं होगा, एक सेकेंड, ये यहाँ वापस आते हैं क्वेश्चन में। तो ट्वेंटी थाउजेंड से अगर नीचे है तो यहाँ पर हमें फाइव परसेंट रखना है, कितना, फाइव परसेंट। कोई कन्फ्यूजन, तो यहाँ पर हम कर देंगे फाइव परसेंट, एंटर करेंगे। अब यहाँ पर देखिए अमाउंट ग्रेटर देन यानी बीस हज़ार से लेके और कहाँ तक, तो चालीस हज़ार सेट करेंगे, ठीक है, यानी बीस हज़ार से लेके अगर चालीस हज़ार तक है तो कितना परसेंट होगा, तो यहाँ पर हमारा क्या है, देखिए सिक्स परसेंट, ठीक है, कितना है सिक्स परसेंट, क्लियर है। एंटर करेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है देखिए, उसके बाद यहाँ पर यह है कि अगर चालीस हज़ार से ऊपर है यानी कि एल्स, एल्स का मतलब चालीस हज़ार से ऊपर है तो आठ परसेंट, ठीक है, तो चालीस हज़ार से कितना भी ऊपर हो हमें आठ परसेंट ही रखना है। तो यहाँ पर हम अमाउंट अप टू में कोई भी अमाउंट नहीं डालेंगे और ऐसे ही एंटर कर देंगे, ठीक है, ऐसे ही एंटर कर देंगे तो वो समझ जाएगा कि आगे जो है वो एल्स पार्ट है, यानी कि सभी के ऊपर आठ परसेंट रखना है अगर चालीस हज़ार से ऊपर है तो।
तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं अमाउंट अप टू 20,000, यहाँ पर 5% कटेगा, 20,000 से 40 के बीच में 6% और 40 से ऊपर कितना भी हो 8% कटेगा, ठीक है। तो ये एज कंप्यूटेड वैल्यू यहाँ पर ऑप्शन जो है चूज किया गया है, इस वजह से यहाँ पर हमें फॉर्मूला लगाने के लिए ऑप्शन मिल जाता है और इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो डीए कंप्लीट हो गया। फिर उसके बाद अगला है H R A. H R A यानी हाउस रेंट अलाउंस, ठीक है। तो इस पर हमें क्या करना है, इसमें हमें बीस परसेंट जो है वो बेसिक पे पर रखना है सभी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर सेट करते हैं, देखिए ये एच आर ए का हमारा पे हेड है और वापस चलते हैं यहाँ पर, इसमें भी हमारा जो रहेगा वो एज कंप्यूटेड वैल्यू ही रहेगा। तो एच आर ए एंटर, ये भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉय है, फिक्स्ड है और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज है, ठीक है। एंटर करेंगे और यहाँ पर हमारा रहेगा एज कंप्यूटेड वैल्यू और नॉट अप्लीकेबल। यहाँ पर हम सेट करेंगे बेसिक पे, ठीक है। बेसिक पे सेट करने के लिए यहाँ पर हमें क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर हमें ऑन स्पेसिफाइड फार्मूला, यहाँ पर हमें ये वाला ऑप्शन जो है वो चूज करना होगा, ठीक है। ऑन स्पेसिफाइड फार्मूला क्लियर है। तो यहाँ पर इस ऑप्शन को हम चूज करेंगे तो यहाँ पर हमें मिल जाएगी लिस्ट ऑफ पे हेड, जिसमें यहाँ पर हम सेट करेंगे बेसिक पे, ठीक है। ऐड पे हेड, तो यहाँ पर हम बेसिक पे जो है वो ऐड कर लेंगे। एंड ऑफ लिस्ट क्लियर है। तो अभी क्या होगा कि यहाँ पर हमने स्पेसिफाइड फार्मूला में बेसिक पे सेट कर दिया है और इसी बेसिक पे पर यहाँ पर पहले तो डेट चेंज करते हैं वन माइनस फाइव, और एक यहाँ पर हो सकता है जो हमने पहले पे हेड बनाए, कई सारे पे हेड बना लिए, लेकिन डेट यहाँ पर हमने कुछ में ही चेंज की है, सभी में चेंज नहीं किया है, ठीक है। तो ये हो सकता है आगे प्रॉब्लम हो, लेकिन अगर होगी तो हम डेट चेंज कर लेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर ऐसे ही रखते हैं। और यहाँ पर हमें डालना है अमाउंट, ठीक है। तो अमाउंट जो है वो हम नहीं डालेंगे क्योंकि अमाउंट कितना भी हो एचआरए हमें जो है बेसिक पे पर ट्वेंटी परसेंट ही देना है, फ्लैट रेट है, ठीक है। तो एंटर करेंगे और यहाँ पर परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे और कितना ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो बस इतना ही डाल के इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इससे क्या होगा, यहाँ पर tally prime समझ जाएगा कि जो एचआरए पे हेड है, ठीक है, इसमें बेसिक पे के ऊपर कितना भी अमाउंट हो हमें ट्वेंटी परसेंट ही यहाँ पर अर्निंग मतलब देनी है, यानी काटना है, काटने का मतलब अर्निंग है, तो अर्निंग यानी कि वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। I think यहाँ पर आप समझ गए होंगे। चलिए इसको हम एक्सेप्ट करते हैं, एचआरए का भी बन गया। बाकी यहाँ पर हमने इसका स्क्रीनशॉट दिया है, इसमें भी आप देख सकते हैं, कभी अगर भूल जाते हैं तो देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा अगला क्या है, कैंटीन डिडक्शन, ठीक है। ये क्या है, कैंटीन डिडक्शन कहाँ पर है, देखिए ये रहा, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें फ्लैट रेट है सिक्स हंड्रेड पर मंथ, ठीक है, फ्लैट रेट है, इसमें कोई फार्मूला वगैरह नहीं चलेगा, लेकिन ये क्या है, कैंटीन डिडक्शन है। तो चलिए इसका भी पे हेड बना लेते हैं। ये बिल्कुल वैसे ही बनेगा जिस तरीके से यहाँ पर हमारा टीए वाला बना था, लेकिन टीए क्या था, ये अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज़ था, लेकिन कैंटीन डिडक्शन क्या होगा, ये डिडक्शन होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसको बनाते हैं, कैंटीन डिडक्शन, एंटर करेंगे और यहाँ पर ये क्या है, डिडक्शन फॉर एम्प्लॉयज़ है, ठीक है। ये क्या है, देखिए पहले तो हम अर्निंग फॉर एम्प्लॉय सेलेक्ट कर रहे थे, अभी ये डिडक्शन फॉर एम्प्लॉयज़ है, तो यहाँ पर हमें डिडक्शन चूज करना है, ठीक है। डिडक्शन फॉर एम्प्लॉयज़ अंडर ये जाएगा देखिए करंट असेट्स के। क्यों जाएगा करंट असेट्स के, क्योंकि यहाँ पर कैंटीन डिडक्शन जो हम कर रहे हैं ये एम्प्लॉय की सैलरी से काट रहे हैं, तो यहाँ पर ये हमारा खर्चा नहीं है बल्कि एक तरह से करंट असेट्स यानी कि चालू संपत्ति है। तो अभी तो इसको हम करंट असेट्स में रखेंगे। फिर उसके बाद क्या होगा कि जैसे कैंटीन का डिपार्टमेंट अलग होता है तो कैंटीन का डिपार्टमेंट अलग है, तो पहले तो हम हर एक एम्प्लॉय की सैलरी से कैंटीन डिडक्ट कर लेंगे जो कि हमारा करंट असेट्स में क्रेडिट साइड में शो करेगा। फिर क्या करेंगे कि कैंटीन डिपार्टमेंट को वो सारा पैसा हम उसे कैश में वापस कर देंगे और उसको डेबिट कर देंगे, तो ये कैंटीन डिडक्शन बराबर हो जाएगा। वो तो बैलेंस शीट की बात कर रहे हैं हम आगे की, ठीक है।
फिलहाल अभी यहाँ पर इसे हम करंट असेट्स में रखेंगे और एंटर करेंगे। यहाँ पर ये कैंटीन डिडक्शन नेम रहेगा और इसका जो रहेगा वो फ्लैट रेट रहेगा, ठीक है, और ये मंथली रहेगा। अगर आप चाहें तो पर डे के हिसाब से भी रख सकते हैं, फ्लैट रेट रहेगा, मंथली रहेगा। और एंटर करेंगे, इसमें कुछ खास नहीं करना था, सिंपल था, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई फॉर्मूला वगैरह नहीं चलना है। इसको एक्सेप्ट कर लेंगे, कैंटीन डिडक्शन हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पर अगला क्या है, आ, अगला यहाँ पर है पीटी यानी कि प्रोफेशनल टैक्स, ठीक है। तो प्रोफेशनल टैक्स इसके ऊपर यहाँ पर देखिए लॉ चलेगा, यानी इसमें भी फॉर्मूला चलेगा, तो इसको भी बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रोफेशनल टैक्स, अब देखिए यहाँ पर प्रोफेशनल टैक्स में हम क्या सेलेक्ट करेंगे। देखिए प्रोफेशनल टैक्स वैसे तो एक तरह से एम्प्लॉय के लिए डिडक्शन है, यानी कि डिडक्शन फॉर एम्प्लॉयज़ होगा, लेकिन जो डिडक्शन फॉर एम्प्लॉयज़ होता है इस इस ऑप्शन का यूज़ हम तभी करते हैं जब इसका पैसा कंपनी को मिल रहा होता है, ठीक है। तो जैसे अभी कैंटीन डिडक्शन में हमने डिडक्शन फॉर एम्प्लॉय सेट किया था, क्यों? क्योंकि जो डिडक्शन फॉर एम्प्लॉयज़ यानी कैंटीन का पैसा है वो डिडक्ट होकर कंपनी के पास ही जमा हो रहा है। लेकिन जो प्रोफेशनल टैक्स का पैसा है ये कंपनी डिडक्ट तो ज़रूर करेगी, लेकिन ये अपने पास नहीं रखेगी बल्कि गवर्नमेंट को दे देगी। तो ये एक तरह से क्या है, ये टैक्स है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है एम्प्लॉयज़ स्टैट्यूटरी डिडक्शन, यानी कि टैक्सेशन से रिलेटेड अगर कोई डिडक्शन है तो हमें इस वाले ऑप्शन को चूज करना है, एम्प्लॉयज़ स्टैट्यूटरी डिडक्शन। क्लियर है? तो यहाँ पर हमें इस ऑप्शन को चूज करना है, एंटर करेंगे और यहाँ पर ये करंट लाइबिलिटी होगा या ड्यूटी एंड टैक्स, क्योंकि जो टैक्स होते हैं वो लाइबिलिटी ही होते हैं। तो यहाँ पर इसे हम ड्यूटी एंड टैक्स में भी रख सकते हैं, करंट लाइबिलिटीज़ में भी रख सकते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि करंट लाइबिलिटीज़ में भी अगर रखेंगे तो वो बात तो वही है, अगर ड्यूटीज एंड टैक्स में रखेंगे तब भी वही बात है। लेकिन दोनों में डिफरेंस ये है, चूँकि प्रोफेशनल टैक्स जो है ये स्टेट गवर्नमेंट को मिलता है और ये जीएसटी जैसा नहीं है, इसलिए इसे हम चाहें तो करंट लाइबिलिटीज़ में भी रख सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। टीडीएस और जीएसटी और टीसीएस ये सारे टैक्स जो होते हैं वो ड्यूटी एंड टैक्स में ही जाते हैं। फिलहाल अगर ड्यूटी एंड टैक्स में भी रखेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये अलग नाम से शो करेगा, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इसे हमने करंट लाइबिलिटीज़ में रखा, प्रोफेशनल टैक्स इसका नाम रहेगा, एज कंप्यूटेड वैल्यू रहेगी, नॉट अप्लीकेबल. और यहाँ पर फॉर्मूला देखिए क्या चलेगा प्रोफेशनल टैक्स पर, तो इसका जो स्लैब है वो क्या देखिए, professional tax as per law on current earning total 5000 से नीचे है तो जीरो, ठीक है, इस तरह से ये फॉर्मूला चलेगा। तो आते हैं यहाँ पर ऑन करंट अर्निंग टोटल ही सेलेक्ट करेंगे, इफेक्टिव यहाँ पर ये रहेगा वन माइनस फाइव, ठीक है। और अमाउंट अप टू, तो यहाँ पर 5000 से स्टार्टिंग है, तो अगर 5000 है तो यहाँ पर हम सेट करेंगे देखिए वैल्यू, यहाँ पर क्या सेट करेंगे वैल्यू, क्योंकि यहाँ पर इसमें क्वेश्चन में वैल्यू ही बताई गई है, 5000 से नीचे जीरो रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर हम जीरो सेट कर देंगे, एंटर करेंगे, फिर 5000 ये देखिए इधर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा, इधर ऑटोमेटिक 5000 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर 5000 से लेके फिर कहाँ तक, तो 5000 से लेके 8000 तक, ठीक है, 8000 तक, तो यहाँ पर 8000 हो गया। एंटर करेंगे और यहाँ पर भी वैल्यू रहेगा, अगर आठ पाँच हज़ार से आठ हज़ार के बीच में है तो यहाँ पर कितना सिक्सटी रुपीज़, यानी कि साठ रुपये जो है वो प्रोफेशनल टैक्स में डिडक्ट होगा अगर आपकी सैलरी पाँच हज़ार से आठ हज़ार के बीच में है तो। और अगर आठ हज़ार से दस हज़ार के बीच में है तो सौ रुपये, तो यहाँ पर आठ हज़ार से दस हज़ार के बीच में अगर है तो यहाँ पर वैल्यू और कितना सौ रुपये कटेगा। एंटर करेंगे, फिर दस हज़ार से लेकर के और अगर पंद्रह हज़ार है तो डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर दस हज़ार से पंद्रह हज़ार है तो ये कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ रुपये हो जाएगा, वैल्यू वन फिफ्टी। कोई कन्फ्यूज़न, कोई कन्फ्यूज़न नहीं। फिर उसके बाद यहाँ पर लास्ट ऑप्शन है, अगर पंद्रह हज़ार से ऊपर है यानी कि एल्स पार्ट, ठीक है। अगर पंद्रह हज़ार से ऊपर है तो दो सौ रुपये जो है वो कटेगा, ठीक है। तो एंटर कर देंगे, यहाँ पर हम कोई वैल्यू नहीं डालेंगे और यहाँ पर कर देंगे टू हंड्रेड, ठीक है। एंटर करेंगे तो यहाँ पर अभी देखिए पूरा फार्मूला आप समझ चुके होंगे, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सारी चीज़ें बिल्कुल सेम है, बस यहाँ पर आपको एक बार अच्छे से समझ लेना है। तो यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे और प्रोफेशनल टैक्स जो है ये भी हमारा बन गया। फिर यहाँ पर लास्ट पे हेड हमारा बचा ईपीएफ। ईपीएफ यानी कि provident fund, employees provident fund. तो ये भी क्या है, करंट लाइबिलिटीज़ ही है और ये भी क्या है, एम्प्लॉय स्टैट्यूटरी डिडक्शन ही है, क्योंकि ये भी एक तरह से क्या है, टैक्स ही है, क्योंकि ये कंपनी कलेक्ट करेगी लेकिन कंपनी के पास ये नहीं रहेगा, ठीक है। और इसका जो परसेंटेज है वो ये देखिए यहाँ पर on specified formula basic pay के ऊपर यहाँ पर बारह परसेंट जो है वो कटेगा, ठीक है। और यहाँ पर बाकी एज कंप्यूटेड वैल्यू तो रहेगी ही। तो चलिए यहाँ पर चलते हैं फटाफट, यहाँ पर ईपीएफ का भी बनाते हैं। तो ईपीएफ हो गया, ठीक है। तो ईपीएफ डिडक्शन यहाँ पर ये क्या रहेगा, देखिए इसमें रहेगा आपका एम्प्लॉयज़ स्टैट्यूटरी डिडक्शन। एंटर करेंगे, यहाँ पर ये भी जाएगा करंट लायबिलिटीज़ में और ईपीएफ डिडक्शन हो गया as computed value month not applicable और यहाँ पर रहेगा ऑन स्पेसिफाइड फार्मूला, इसमें हम बेसिक पे हेड को सेलेक्ट कर लेंगे एंड ऑफ लिस्ट और यहाँ पर ये कब से इफेक्टिव रहेगा, एक पाँच से, और यहाँ पर अमाउंट ना डाल के सीधे यहाँ पर परसेंटेज में यहाँ पर हमें ट्वेल्व परसेंट जो है वो सेट कर देना, सॉरी ट्वेल्व परसेंट, ठीक है, बस हो गया। देखिए यहाँ पर आप इसको एक बार देख भी ले तो यहाँ पर परसेंटेज जो है वो हमारा ट्वेल्व परसेंट रहेगा। कितनी भी सैलरी हो उस पर पीएफ जो है आपका बारह परसेंट कटेगा। एंटर करेंगे और अगर ऐसी कोई लिमिट आप रखना चाहते हैं तो वो वाली जो वैल्यू है यहाँ पर आप greater than amount up to और अमाउंट ग्रेटर देन में सेट कर सकते हैं। ये आप अपनी तरफ से फार्मूला बना सकते हैं, ठीक है। इसमें आप थोड़ा सा लॉजिक लगाएं, ठीक है, मतलब थोड़ा समझेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, काफ़ी ईजी है, ठीक है। किसी भी तरह से आप कैलकुलेशन करवा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसको फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेंगे तो ईपीएफ डिडक्शन ये वाला पे हेड जो है ये भी हमारा बन चुका है और इतने ही इसमें पे हेड थे। अगर इसके अलावा और भी पे हेड होते तो वो भी हम बना सकते थे। पे हेड तीन तरह के होते हैं, deduction, contribution and earning for employees, ठीक है। तीन तरह के यहाँ पर हमारे जो पे हेड है वो होते हैं। बाकी डिडक्शन में भी दो टाइप के डिडक्शन होते हैं, एक डिडक्शन जो कि एम्प्लॉयज़ का होता है यानी कंपनी के पास जमा होता है, दूसरा टैक्स से रिलेटेड। तो ये सब अलग अलग है, लेकिन मेनली तीन तरह से हमें पे हेड क्रिएट करने होते हैं। तो यहाँ पर जो हमने पे हेड देखे हैं इसमें हमने अलग अलग टाइप से देख लिया है सारा कुछ कि किस तरह से अगर हमें वैल्यू परसेंटेज में चलानी है तो कैसे चलाएंगे, ठीक है। अगर फिक्स वैल्यू है या फ्लैट रेट है, जो भी है, हमने अलग अलग टाइप के सारे पे हेड को देख लिया है। बाकी अगर आपके पास और भी पे हेड है जैसे एनपीएस होता है, ईएसआई होता है, कई सारे और भी पे हेड है जो कि हमने ईआरपी वाली सीरीज में कवर कर रखे हैं। हमने लेक्चर नंबर 69 में बताया भी था कि उसे आपको कहाँ से देखना है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हमने पे हेड जो है वो बना लिए हैं और इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। बाकी हम अगली वीडियो में अब सभी एम्प्लॉय की जो सैलरी है उसे हम डिफाइन करेंगे, यानी कि एम्प्लॉय की सैलरी डिफाइन करेंगे किसकी कितनी है, और फिर उसके बाद हम payroll वाउचर पे मतलब अटेंडेंस वाउचर पे अटेंडेंस लेंगे और payroll वाउचर पे एंट्री करके उसकी पे स्लिप बनाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो में देख लेंगे जो कि लास्ट वीडियो होगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। इस वीडियो में हमने पे हेड जो है वो सारे के सारे क्रिएट कर लिए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.